हेलो फ्रेंड्स, Shudh Tasty Bhojan में आपका स्वागत है। आज हमने बनाया है बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता जो बिना तेल के बन जाता है और झटपट बन जाता है, जिसे आप रोज़ खाना पसंद करेंगे। इडली, ढोकला, बर्गर सब बनाना भूल जाएंगे जब इस नाश्ते को एक बार बना लेंगे तो। ये बहुत ही चटपटा नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है, सिर्फ दस मिनट में बन जाता है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर से करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको आगे की नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने एक कटोरी सूजी ली है और सूजी हमें बारीक वाली लेनी है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है तो उसे आप मिक्सर में ग्राइंड कर लीजिएगा और उसके बाद हम इसे एक बर्तन में डाल देंगे। देखिए इस तरीके का बर्तन ले लिया है, उसमें हम इसे डाल देते हैं। तो एक कटोरी हमने सूजी ली थी, आधा कटोरी हम यहाँ पर दही लेंगे। दही खट्टा नहीं होनी चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखें। और जितना हमें सूजी लेना है उसका आधा हमें दही लेना है और बस अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं एक बार। उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे, इसका हमें बैटर बनाना है। तो इस तरीके से हमने इसको मिक्स कर लिया है और देखिए इसके हिसाब से हम अब इसमें पानी डालेंगे कि ये कितना गीला हुआ है। तो हमें यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ही बैटर बनाना है, इस चीज़ का ध्यान रखें। बहुत ज़्यादा आपको गाढ़ा और बहुत ज़्यादा पतला बैटर नहीं बनाना है। तो इस तरीके से आपको थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाना है और इस तरीके का बैटर बना लेना है। देखिए बैटर हमारा बन गया है और अब हम इसमें डाल देते हैं आधी चम्मच नमक टेस्ट के लिए, जिससे कि ये जो नाश्ता है बहुत ही बढ़िया लगेगा खाने में। और बस इसे अच्छे से हम थोड़ा सा चला लेते हैं, देखिए इस तरीके से। और देख सकते हैं आप बैटर हमारा ना तो ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ज़्यादा पतला है। तो इसे हम रेस्ट के लिए छोड़ेंगे। तो दस मिनट के लिए इसे रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। इसके बाद हम स्टफिंग तैयार करेंगे। तो स्टफिंग के लिए हमने चार उबले हुए आलू ले लिए हैं। इसके बाद प्याज लिया है, हरी मिर्च लिया और अदरक ले लिया है। और उसके बाद हमने एक पैन लिया है और पैन में डाल दिया हमने सरसों का तेल। आप सरसों के तेल की जगह पे कोई भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं जो आप खाते हैं। और इसे गर्म होने देंगे। जब गर्म हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे हम जीरा और जीरे को हम तड़कने देंगे। जीरा भुन जाएगा तब हम उसमें डालेंगे प्याज जो हमने काट के रखा हुआ था। तो हमने यहाँ पर एक बड़े साइज़ का प्याज लिया था, उसको हमने बारीक बारीक कट कर लिया है। और देखिए इस तरीके से हम उसको चलाते हुए भूनेंगे जिससे कि प्याज अच्छे से भुन सके। प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना है, बस इसका कलर चेंज हो जाए, बस इतना ही करेंगे। और उसके बाद हम हरी मिर्च और अदरक भी डाल देंगे। और इस अदरक का और हरी मिर्च का हमें क्रंच बने रहने देना है, हमें इसे पकाना नहीं है। तो बस एक मिनट के लिए इस तरीके से भूनते हैं और उसके बाद हम इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने डाला एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच डाल रहे हैं हम यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच डाला है हमने धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच डाला है गरम मसाला, आधा चम्मच डाल रहे हैं हम यहाँ पे नमक। और नमक को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। हमने यहाँ पर सूजी में भी नमक डाला है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और देखिए मसालों को एक बार मिक्स कर लिया है जिससे कि मसाले जले ना। और एक चम्मच डाल रहे हैं हम यहाँ पे पाव भाजी मसाला, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा स्टफिंग में, तो ज़रूर से डालिएगा। और उसके बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है जब मसाले हम डालेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखें।
और उसके बाद हम यहाँ पर उबले हुए आलू डालेंगे तो इस तरीके से मैश कर लेते हैं हाथ से और उन्हें डाल देते हैं। इसके बाद हमने कुछ कड़ी पत्ते लिए हैं, उन्हें इस तरीके से बारीक कट करके डाल रहे हैं। अगर आप चाहते हैं तो आप पहले भी उन्हें तेल में भून सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने बाद में यूज़ किया है। आलू को हमें इस तरीके से दबाते हुए थोड़ा सा चलाना है और देखिए बढ़िया से स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है। इस तरीके से हमें दबाते हुए ही इसको तैयार करना है जिससे कि आलू अच्छे से महीन हो जाए। और आप देख सकते हैं इस तरीके के दरदरा सा पेस्ट हमारा बन गया है, ये बिल्कुल तैयार है। इसे ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। इसे सात मिनट के लिए हमने इसे अच्छी तरह से भून लिया था और उसके बाद देखिए बैटर चेक कर लेते हैं। बैटर हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया, आप देख सकते हैं पहले से गाढ़ा हो गया है। इसके बाद क्या करेंगे, इसे अच्छी तरह से हम थोड़ा सा चला लेते हैं जिससे कि ये स्मूथ पेस्ट बन सके। और इसके बाद हमें एक और काम कर लेना है बीच में ही। यहाँ पर हमने दो कटोरी लिए हैं छोटे साइज़ की और दो हमने गिलास ले लिए हैं छोटे साइज़ के ही लिए हैं। हमें इन्हें ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर देना है, बिल्कुल ऊपर तक हमें ग्रीस करना है बर्तन को। देखिए इस तरीके से तो हम गिलास को और कटोरी को इसी तरीके से ग्रीस कर लेंगे और सारे ही हम इस तरीके से ग्रीस करके रख लेंगे। पहले से ही हमें ये काम करके रखना है। इसके बाद हमें एक और काम करना है। यहाँ पर हमने एक भिगोना ले लिया है, उसमें डाल दिया हमने एक गिलास के करीब पानी। अंदर हम एक स्टैंड डालेंगे और एक जाली डाल देंगे। और उसके बाद देखिए हमारी जो स्टफिंग है वो भी ठंडी हो गई है। तो क्या करेंगे, इसे का एक पोर्शन लेंगे और इस तरीके से हमें इसका गोल गोल टिक्की बना लेनी है। देखिए इस तरीके से जैसे हम टिक्की बनाते हैं उसी आकार की हम छोटी छोटी यहाँ पे टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। इसके बाद जो ये बैटर हमने तैयार किया था उसका हाफ पार्ट हम यहाँ पर इस बर्तन में ट्रांसफ़र कर देते हैं। इसमें से हाफ कर लेंगे। ये जो बैटर है उसमें हमें यहाँ पर मीठा सोडा डालना है, इसलिए हमने इसको हाफ किया था। तो यहाँ पर हम मीठा सोडा डाल रहे हैं आधी चम्मच और उसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे कि एक्टिवेट हो जाए और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने मीठा सोडा क्यों डाला है ये मैं आपको बाद में बताऊँगी, तो वीडियो को एंड तक वॉच करें, स्किप ना करें। और देखिए इस तरीके से बढ़िया से इसको मिक्स कर लेंगे। बैटर हमारा फूलता चला जाएगा जैसे हम इसे मिक्स करेंगे। और अब इस बैटर को हम इस कटोरी में डालेंगे जो हमने पहले से ही ग्रीस करके रखी हुई है। तो एक से डेढ़ चम्मच डालेंगे, बहुत ज़्यादा हमें यहाँ पर नहीं डालना है। और इसी तरीके से हम सारे बर्तन में तैयार कर लेंगे डालकर। और उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर हमें ये जो आलू का मसाला है उसे भी रख देना है और उसके ऊपर से फिर हम डालेंगे इसके ऊपर बैटर। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर एक चौथाई चम्मच इनो डाल देंगे। इससे क्या होगा कि ये अच्छे से फर्मेंट हो जाएगा। यहाँ पर हमने पहले मीठा सोडा भी डाला हुआ है, इस चीज़ का ध्यान रखें, तो बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ करेंगे। और देखिए इस तरीके से हम कटोरी में इसको डाल देंगे। ये काम हमें बहुत जल्दी से करना है क्योंकि जो इनो का जो फर्मेंटेशन है वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, हमें इस बैटर को बहुत ज़्यादा देर तक छोड़ना नहीं है, फटाफट से हमें इसमें लगाते जाना है। और देखिए इस तरीके से हम ये गिलास में भी इस तरीके से मसाला को रखेंगे, तो थोड़े से लंबे साइज़ में रखेंगे क्योंकि गिलास थोड़ा हमारा लंबे साइज़ का होता है। तो इस तरीके से रखने के बाद इसके ऊपर भी हम बैटर डालेंगे और इसे अच्छे से कवर कर देंगे।
ये देखिए, मसाले को हमें कवर कर देना है। इसके बाद हम इस तरीके से थोड़ा सा टैप करेंगे और यहाँ पर देखिए पानी भी अच्छे से गर्म हो गया है, बर्तन हमारा गर्म है अच्छे से। तो सावधानी से क्या करेंगे, हम इन बर्तन को इसके अंदर रख देंगे। तो ये हमारा स्टीमर बन गया है।
इनो डालने से पहले ही हमें बर्तन को गर्म होने के लिए रख देना है और आठ से दस मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकाएँगे।
दस मिनट हो गए हैं और अब हम इसे चेक कर लेते हैं कि हमारा अच्छे से कुक हुआ है या नहीं। तो क्या करेंगे, इस तरीके की कोई भी टूथपिक वगैरह आप ले सकते हैं या फिर आप चाकू भी ले सकते हैं और इसे इंसर्ट करके डालेंगे तो ये बिल्कुल क्लीन निकलनी चाहिए। और देखिए बिल्कुल क्लीन निकल रही है तो इसका मतलब ये अच्छे से कुक हो गया है। तो क्या करेंगे, इसे बाहर निकालेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। इसके बाद दूसरा बैच हम इसमें रख देंगे और फिर से हम इसे आठ से दस मिनट के लिए पकाएंगे। हमारा सेकंड बैच तैयार होता है। हम यहाँ पर एक तड़का बना लेंगे। तो तड़के के लिए हमने यहाँ पर तेल को बहुत तेज़ गर्म कर लिया है। उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं राई और कुछ डाल रहे हैं हम कड़ी पत्ते। कड़ी पत्तों को हमने काट के डाला है और उसके बाद डाल रहे हैं हम हरी मिर्ची। हरी मिर्ची को हमने बीच में से चीर कर इस तरीके से कट करके डाला है और उसे अच्छी तरह से एक बार भून लेंगे। हरी मिर्च को हमें पकाना नहीं है, सिर्फ थोड़ा सा ही हमें इसको भूनना है। तेल काफ़ी तेज़ गर्म था तो हमारा काम इसी तरीके से हो गया है। और देखिए आधी चम्मच डाल दिया हमने पाव भाजी मसाला, तो तड़का तैयार है। इसके बाद देखिए हमारा सेकंड बैच भी तैयार हो गया है। निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। और देखिए पहले वाला जो बैच था हमारा वो ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद ही हमें इन्हें डिमोल्ड करना है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और चाकू को इस तरीके से हम किनारों से घुमाएंगे और उसके बाद देखिए आसानी से ही निकल आता है, कोई आपको इसमें दिक्कत नहीं होने वाली है। और क्या बढ़िया हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है, आप देख सकते हैं। और गिलास में भी हम इसी तरीके से निकाल लेंगे और ये देखिए बढ़िया से हमारा निकल गया है। इसके बाद देखिए हम इसे दूसरी प्लेट में रख लेते हैं और मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। तो इस नाश्ते को हमें कट कर लेना है। जो आप गिलास में बना रहे हैं उसे इस तरीके से हम कट करके सर्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हम इसको कट कर लेते हैं और मैं आपको अंदर से भी इसका टेक्सचर दिखा दूंगी कि ये कितने बढ़िया बने हैं। बहुत ही स्पॉन्जी और बहुत ही टेस्टी लगता है क्योंकि इसके अंदर आलू का मसाला है तो उसका एक अच्छा फ्लेवर आएगा। और उसके बाद क्या करेंगे हम सेकंड को भी इसी तरीके से ठंडा होने के बाद इस तरीके से कट कर लेंगे। तो दूसरे गिलास से भी हम इसी तरीके से रोल्स इसके कट कर लेंगे। और देखिए ये बिल्कुल तैयार है, तो हमने इस तरीके से इसको सर्व कर लिया है। इसके बाद देखिए हमारे जो कटोरी का नाश्ता है उसे भी इस तरीके से सर्व कर लेंगे। तो आप इसे इस तरीके से भी खा सकते हैं या फिर आप इसे थोड़ा सा तवे पर घी लगाकर उसमें सेक कर भी इसे खा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने तड़का तैयार किया था, उस तड़के को हम इसके ऊपर इस तरीके से रखेंगे। दिखने में तो बढ़िया लगते ही हैं, साथ में खाने में भी टेस्ट इसका बढ़ जाता है। और देखिए इस तरीके से हमने इसको तैयार कर लिया है। और फ्रेंड्स एक चीज़ आप ध्यान रखें कि जब हमने तड़का बनाया था तो उसमें मैंने नमक नहीं डाला था, मैं भूल गई थी, लेकिन आप नमक डाल लीजिएगा। देखिए कितना स्पॉन्जी हमारा नाश्ता बनके तैयार हुआ है, बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर अपनी नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Bye everyone.